दोस्तों, आज जिस कहानी को हम लोग पढ़ने वाले हैं उस कहानी का नाम है footprints without feet. लिखने वाले लेखक का नाम है एच जी वेल्स। यार ये कहानी कितना मज़ेदार है, तुम इस बात से ही पता लगा सकते हो कि इस बुक का टाइटल भी यही है, footprints without feet. ये इतना मज़ेदार कहानी है कि किताब को छापने वाला आदमी किताब का टाइटल ही यही रख दिया। चलो तब इस महा मज़ेदार कहानी को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट होती है दो लड़के से। दो लड़के अपना बदमाशी कर रहे थे, खेल कूद रहे थे, तो अचानक वो मिट्टी से बना पैरों का निशान देखते हैं। मतलब अगर तुम अपना पैर को एक बार कीचड़ में डालोगे, उसके बाद पक्का पे चलोगे तो तुम्हारे पैर का निशान बनेगा ना। तो वही चीज़ वे लोग देखे कि ये ताज़ा ताज़ा पैर का निशान किसका है, वो आदमी कहाँ पर है। वो इस चीज़ से ज़्यादा हैरान हुए कि जो पैर का निशान था ना, वो खाली पैर का निशान था। मतलब पैर में ना जूता ना चप्पल ना मोजा, खाली पैर। तुम सोच रहे होगे इसमें क्या खास बात है। भाई लंदन, लंदन कहाँ है तुम कमेंट करके बताओ। तो यार लंदन में उस समय ठंडा का सीज़न चल रहा था और वहाँ का ठंडा बहुत ही ज़्यादा जोर रहता है, भारत से दुगुना तीन गुना ठंडा लगता है। इतना ठंडा में लोग जूता मोजा लगा के घर में बैठल सुतल रहते हैं, तो इतना ठंडा में कौन खाली पैर बिना जूता चप्पल मोजा के सड़क पर चल रहा है, सड़क पर घूम रहा है। ये देखकर वे लोग बहुत जोर से हैरान हुए। वे लोग इधर उधर देखने लगे कि वो आदमी कौन है जो खाली पैर ऐसा ही घूम रहा है। उसे कुछ नज़र नहीं आया। उसके बाद उसके नज़र एक ताज़ा बना हुआ पैर का निशान पर पड़ा। मतलब एकदम ताज़ा बना था, अभी अभी पैर का निशान बना। तो वे लोग उसका पीछा करने लगे, पैर का निशान को देख देख के उधरे चलने लगे, जिधर जिधर पैर का निशान बनते जा रहा है उधर पीछा करने लगे कि ये आदमी कौन है। भाई तुम बच्चा लोग को जानते ही हो कि वे लोग कितना जिज्ञासु रहते हैं, मतलब कुछ भी चीज़ का कारण जानना चाहते हैं। यार तुम भी तो बच्चे ही हो, तो चलो मैं इसका कारण बता देता हूँ। यार वो आदमी जो खाली पैर चल रहा था ना, वो कोई और नहीं, एक साइंटिस्ट था। वो इस चीज़ पर रिसर्च कर रहा था कि आदमी भी इनविजिबल हो सकता है, मतलब आदमी भी ट्रांसपेरेंट हो सकता है, आदमी को भी ट्रांसपेरेंट बनाया जा सकता है, जैसे ग्लास ट्रांसपेरेंट होता है। यार ट्रांसपेरेंट वैसा चीज़ को कहते हैं जिसके आर पार एकदम साफ साफ दिखे, जैसे कि कोई ग्लास है तो उसके आर पार साफ साफ दिखता है, वैसा ही एक तरह से बोला जाए तो इनविजिबल। तो उसने रिसर्च करके एक ड्रग बनाया, एक लिक्विड बनाया, उसको पी गया। पी गया तो उसका रिसर्च काम कर गया यार, वो इनविजिबल हो गया, वो दिख ही नहीं रहा था, उसके आर पार चीज़ दिखने लगा। वो वहाँ पर है, वहाँ पर छूने से आदमी का पता चलेगा, लेकिन दिख नहीं रहा है। जैसे ग्लास को तुम हाथ से छुओगे तो तुम्हें ऐसा लगेगा कि यहाँ पर कुछ चीज़ है, लेकिन उसे देखोगे तो वो दिखेगा ही नहीं, उसका आर पार का चीज़ दिखाई देगा। इसी तरीके से ये भी बन गया था। यार एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, इसका कोई अपना घर नहीं था, ये किराए पे रह रहा था। किराया पे मतलब रेंट में। तो घर का जो मालिक था वो इसको पसंद नहीं करता था। यार अगर आदमी सही रहेगा तब ना कोई उसको पसंद करेगा। भाई वो घर का मालिक उसको पसंद नहीं करता था और चाहता था कि ये साइंटिस्ट किसी तरीके से मेरा घर से बाहर निकल जाए। वो उसे अपना घर में रखना नहीं चाहता था, अपना रेंट देना नहीं चाहता था। यार इसके कुछ कारण हैं क्यों उसको घर में रखना नहीं चाहता था। भाई वो साइंटिस्ट ब्रिलियंट था, तेजो तर्रार था, लेकिन यार वो लॉलेस था, मतलब कोई नियम कानून से नहीं रहता था, कोई नियम कानून का पालन नहीं करता था, अपना मन का मालिक था, जो मन करे वो करेगा। यार वो साइंटिस्ट का नाम ग्रिफिन था ना, तो ग्रिफिन को जब ये पता चला कि उसका मालिक उससे हेट करता है, पसंद नहीं करता, उसको घर से बाहर निकालना चाहता है, तो उसने सोचा कि चलो इसके घर पे आग लगा देते हैं। ग्रिफिन अपने मालिक के घर आग लगा देता है। मालिक का घर मतलब पहले वो जिस घर में रहता था उसी घर में आग लगा देता है, क्योंकि वो घर उसका मालिक का था। भाई अब आग लगाया है, गलती किया है, पुलिस पकड़ने के लिए नहीं आएगा। अब उसको डर सताने लगता है कि अब पुलिस ना आ जाए, अब इसके लिए क्या करें। सोचा कि चलो भाग जाते हैं, ऐसे भी मैं इनविजिबल हूँ, भाग जाता हूँ। लेकिन यार भागने से भी लोग उसको देख लेते, क्योंकि उसका बॉडी ना ट्रांसपेरेंट है। बॉडी के ऊपर उसने जो कपड़ा पहन रखा है वो ट्रांसपेरेंट थोड़े ना है। वो भागेगा तो ऐसा लगेगा कि कपड़ा चल रहा है, लोग और डर जाएंगे, भूत कहाँ जा रहा है, सब कोई लाठी पकड़ के जाएंगे मारने के लिए, फिर उसके लिए खतरा हो जाएगा। तो वो क्या करे, उसने सोचा कि चलो जो कपड़ा है उसको उतार लेते हैं, कपड़ा उतार लेंगे तो एकदम ट्रांसपेरेंट लगेंगे, ग्लास जैसा लगेंगे, कोई देख नहीं पाएगा। अब वो बिना घर, बिना कपड़ा, बिना पैसा के इधर उधर भटक रहा है। यार कितना बेवकूफ़ी का काम किया है ये। थोड़ा सा फ्यूचर के बारे में सोच भी तो लेता। तो ये बिना घर, बिना कपड़ा, बिना पैसा के ऐसा ही भाग रहा था, तो उसका पैर कीचड़ पे पड़ जाता है। उसके बाद वो फिर भागने लगता है, कीचड़ पे पड़ा तो थोड़े ना रुक जाएगा, चलते जाएगा। तो उसी समय जब वो आगे बढ़ रहा था तो उसका पैर का निशान दिख रहा था। तो उसी समय वो दोनों उसको पकड़ लिए कि यार ये कौन आदमी है जो इतना ठंडा में बिना जूता मोजा के चल रहा है। और वो दोनों लड़के उसके पीछे पड़ गए। जो मैं वीडियो के शुरुआत में बताया था ना, उसको अब यहाँ से कंटिन्यू करता हूँ। वो दोनों लड़का उस आदमी का पीछा करने लगे, मतलब ग्रिफिन का पीछा करने लगे। भाई आदमी को देख के पीछा नहीं कर रहे थे, वो आदमी का पैर का निशान को देखकर पीछा कर रहे थे, जो कि पैर कीचड़ में पड़ने के चलते बन रहा था। भाई हाथ को कीचड़ में डालो और ऐसा ऐसा छापा मारते जाओ, दो तीन को छापा तो बढ़िया से हो जाएगा, तीसरा चौथा पांचवा ऐसा करते करते छाप हल्का होते जाएगा। तुम करके देख सकते हो, क्योंकि हाथ का कीचड़ धीरे धीरे ख़त्म होते जाएगा। यार कीचड़ से ही तो छाप बन रहा था, हाथ से धीरे धीरे कीचड़ ख़त्म हो रहा है, इसका मतलब अब जो छाप बनेगा वो कम छाप बनेगा, उसके बाद बनते बनते छापे नहीं बनेगा। तो ठीक इसी प्रकार उसके साथ हुआ। वो कीचड़ में एक बार जिन पाँव रखा था, हमेशा थोड़े ना कीचड़ में पाँव रखते रह गया। आठ दस पाँव चलने के बाद उसका पाँव का निशान ही नहीं दिख रहा था। अब वो दोनों लड़का उसका चाह के भी पीछा नहीं कर सकता है, क्योंकि उसका पाँव का निशान ही नहीं दिख रहा है। यार लड़का से तो पीछा छूट गया, लेकिन उस समय मिड विंटर था, मतलब एकदम जोर का ठंडा लग रहा था।
पूरा आसपास का हवा पूरा ठंडा लग रहा था। एक तो ठंडा का सीजन, ऊपर से कपड़ा उपड़ा सब उतारल है, उसको कितना ठंडा लग रहा होगा जरा सोचो तो, एकदम जोर का ठंडा लग रहा होगा यार। बॉडी ट्रांसपेरेंट हो गया, इसका मतलब ये थोड़े ना हुआ कि उसको ठंडा गर्मी का असर नहीं होगा, सब होगा, बस वो दिखेगा नहीं। वो अपना एडवेंचर के लिए सही समय नहीं चुना था। तुम बोलोगे एडवेंचर, भाई उसे ये सब करने में मज़ा आ रहा था, तो इसे एडवेंचर ही ना बोलोगे। <laughs> इसके जगह में तुम रहते तो क्या करते? अगर विंटर सीजन नहीं रहता ना यार, तब तो इसे एकदम मज़ा आ जाता, लेकिन ठंड का दिन है, इसको तो बहुत ज़ोर का ठंडा लग रहा था। उसने तय किया कि लंदन का कोई बड़ा स्टोर में जाते हैं और वहाँ कपड़ा उपड़ा पहन के खाते पीते हैं, इतना ठंडा लग रहा है तो कोई उपाय तो करना होगा। तो वो लंदन का एक बड़ा मॉल में गया। यहाँ पर बिग लंदन स्टोर में लिखा हूँ ना यार, बड़ा स्टोर मतलब मॉल टाइप का ही होता है ना। तो भाई वो वहाँ घुस गया, लेकिन मॉल बंद होने का इंतज़ार करने लगा। क्यों करने लगा? क्योंकि भाई मान लो वहाँ पर लड्डू रखा हुआ है, अगर उसको वो उठा के खाने लगे तो उसका हाथ तो नहीं दिखेगा, लेकिन लड्डू उड़ता हुआ दिखेगा। कोई उसको देखेगा तो हैरान हो जाएगा, भूत भूत भागो, क्या कि अफरा तफरी मच जाएगा। इसलिए वो दुकान बंद होने का आसरा देखा, दुकान बंद हो गया। अब यार वो तो पूरा फ्री है, फ्री में खाना है, फ्री में कपड़ा पहनना है, सब चीज़ फ्री है, जो मन सो करेगा वो। <laughs> कपड़ा का प्लास्टिक सबको खोला एकदम और उसको पहनने लगा। पहना, सबसे शुरू गर्म कपड़ा पहना, ऐसा कपड़ा पहना जिसको पहनने से उसको थोड़ा गर्म लगे, क्योंकि ठंडा उसको बहुत ज़ोर से लग रहा था यार। उतना देरी पूरा इधर उधर गली कोचा में कूदा है, दौड़ा है, भागा है, तो ठंडा नहीं लगेगा। तो सबसे पहले गर्म कपड़ा पहना, उसके बाद पैर में जूता पहना, उस गर्म कपड़ा के ऊपर और एक कोट पहना और सिर में एक टोपी ले लिया, हैट ले लिया। वाइड ब्रिम्ड हैट वैसा हैट को कहते हैं जिसका किनारे किनारा निकला हुआ हो। तुम अपने एनसीईआरटी बुक के फोटो में भी देख सकते हो वाइड ब्रिम्ड हैट कैसा होता है। तो यार वो कुछ ऐसा दिख रहा था। अब वो दिख रहा था मतलब उसको कोई आदमी देख सकता है, क्योंकि उसने कपड़ा पहन लिया है, वो तो नहीं दिखेगा लेकिन उसका कपड़ा दिखेगा। लेकिन भाई रात को कौन आएगा मॉल में? उसका मालिक भी रात को मॉल में नहीं आएगा। भाई उसको भूख भी बहुत ज़ोर से लग रहा था। गया किचन में, वहाँ देखा ठंडा ठंडा मीट पड़ा हुआ है, कॉफ़ी पड़ा हुआ है। भाई उस समय कोई गरम गरम मीट थोड़े ना रहेगा, पूरा रात हुआ था तो कैसे गर्म रहेगा, गर्म था वो भी ठंडा हो जाएगा। खाना खाया, कोल्ड मीट खाया, कॉफ़ी पिया, मीठा खाया, दारू वारू पी गया पूरा और पेट भर गया। और वो सोचा कि चलो अब सो जाते हैं। वो एक चादर में सो गया। सोने के बाद वो कुछ ऐसा दिख रहा था, रुको मैं फ़ोटो बना देता हूँ। भयानक दिख रहा था यार। <laughs> एकदम सिर ही उसका नहीं दिख रहा था, सब चीज़ दिख रहा था लेकिन उसका सिर ही नहीं दिख रहा था। <laughs> भाई वो जूता भी पहना था ना, हाँ।
यार अगर वो सुबह जल्दी उठ जाता, मतलब टाइम से उठ जाता, तो वो बच के निकल सकता था, लेकिन यार वो उठने में लेट कर दिया। सुबह हो गया। अब सुबह को उस मॉल का असिस्टेंट, मतलब वो बिग लंदन स्टोर का असिस्टेंट और उसका वाइफ आने लगा। भाई ग्रिफिन का नज़र उन दोनों पर पड़ा। भाई जैसे ही उसका नज़र पड़ा बहुत ज़ोर से वो डर गया और भागने लगा। अब यार तुम्हारे सामने कोई आदमी भाग रहा है तो तुम क्या सोचोगे कि ये कोई चोरी करके भाग रहा है, तो तुम उसको दौड़ाने लगोगे काहे भाग रहा है। ऐसा ही लोग उसको दौड़ाने लगे। अब यार इसके बाद क्या होता है ये तो हम लोग जानेंगे नेक्स्ट पार्ट में। चलो बाय।